सवाल इस बात है, जनता ने वोट दिया और चार पांच राज्यों में इलेक्शन हो गए। जहां तक जम्मू कश्मीर का सवाल है, वहां आज तक भी इलेक्शन नहीं हो रहे, छह सात साल हो गए। क्या वजह है? हम लोग भी तो इस भारत का हिस्सा है, हम लोगों के साथ भी इंसाफ होना चाहिए। बाकी जीत और हार होती रहती है, हम लोगों को हार से भी सीखना चाहिए और जिनने जीता है उससे भी सीखना चाहिए कि भारत को एक रखना है, भारत सबके लिए है और भारत को मजबूत करना हम सबका काम है।
सर, इंडिया अलायंस की जो बात है उससे उसको और मजबूत करने की जरूरत है क्या है?
इस पे
इंडिया अलायंस को, जो इंडिया अलायंस है
कोई अलायंस में फर्क नहीं पड़ेगा। We'll have to work harder, stronger, ज्यादा काम करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी।
सर, सर इस सर विधानसभा चुनावों में लगता है आपको कि और सिंक्रोनाइज होकर काम करते नतीजे कुछ हो सकते थे?
देखिए,
अखिलेश यादव को अगर अकोमोडेट कर देते दस एक सीट पर।
सबको अकोमोडेट करना पड़ेगा, किसी न किसी तरीके से करना पड़ेगा और आगे चलना पड़ेगा। बहुत मैदान बहुत आगे है।
आपसे मैं कुछ भी कहूंगा, उसके बाद एक सवाल और आपका आएगा। अभी कुछ दिन पहले वर्ल्ड कप इंडिया हार गया था। आप दूसरा ही सवाल ये पूछते हैं कि इंडिया का क्या होगा। हम लोग निराश नहीं हैं और राजनीति में, लोकतंत्र में इस तरह के परिणाम आते हैं। मान लीजिए जिस लोकसभा के क्षेत्र में मैं बैठा हूं, आप हम सब लोग हैं, पांच लाख वोटों से ये पार्टी जीतती है, भारतीय जनता पार्टी। इसका मतलब ये नहीं है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका सम्मान हो रहा हो। अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो निराश हैं, जिन्हें उम्मीद थी, जिनकी उम्मीद तोड़ी है। तो ये राजनीति में परिणाम आते हैं और जो भी परिणाम आएंगे वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है उसको स्वीकार करेगी। लेकिन लड़ाई लंबी है। इन परिणामों से हमें और जिन लोगों को भारतीय जनता पार्टी जैसी बड़ी पार्टी का मुकाबला करना है, उन्हें बहुत तैयारी करनी पड़ेगी, बहुत अनुशासन में रह करके उन चीजों का मुकाबला करना पड़ेगा जिस रणनीति के तहत ये इतना बहुमत पा रहे हैं। इसलिए मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में परिणाम दूसरे होंगे।
मध्य प्रदेश की बात कही जा रही है कि कमलनाथ अगर आपसे कमलनाथ का रुख अगर सही।